दोस्तों, महाशिवरात्रि फाल्गुन माह के कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि को मनाई जाती है। मान्यता है कि महाशिवरात्रि पर शिवलिंग की उत्पत्ति हुई थी। भगवान विष्णु और भगवान ब्रह्मा ने शिवलिंग की पूजा भी की थी। धार्मिक ग्रंथों से इस बात की पुष्टि भी होती है कि इसी दिन भगवान शिव और माता पार्वती का विवाह हुआ था। हिंदू धर्मशास्त्रों में महाशिवरात्रि का विशेष महत्व है। इस दिन भोलेनाथ और माता पार्वती की विधि विधान से पूजा की जाती है। हिंदू पंचांग के अनुसार साल 2024 में महाशिवरात्रि का दुर्लभ संयोग बन रहा है और इसी दिन शुक्र प्रदोष व्रत भी रखा जाएगा, जिससे आने वाली महाशिवरात्रि का महत्व कहीं अधिक बढ़ जाएगा। इस दिन निश्चित काल में भगवान भोलेनाथ की पूजा से सभी मनोकामनाएं पूरी होती हैं। महाशिवरात्रि शुभ मुहूर्त 2024 और साल 2024 में महाशिवरात्रि का पर्व 8 मार्च शुक्रवार के दिन मनाया जाएगा। चतुर्दशी तिथि शुरू होगी 8 मार्च से रात्रि नौ बजकर सत्तावन मिनट पर। चतुर्दशी तिथि समाप्त होगी 9 मार्च सायंकाल छह बजकर सत्रह मिनट पर। भगवान शिव की पूजा करने का विशेष महत्व प्रदोष काल में होता है, इसलिए 8 मार्च को ही महाशिवरात्रि का पर्व मनाया जाएगा। निषेध काल पूजा का समय होगा 9 मार्च सुबह बारह बजकर चार मिनट से बारह बजकर बावन मिनट तक महाशिवरात्रि व्रत का पारण होगा। 9 मार्च सुबह छह बजकर सत्ताईस मिनट से सायंकाल तीन बजकर अट्ठाईस मिनट महाशिवरात्रि व्रत की ऐसी मान्यता है कि माता पार्वती से भगवान शिव को पाने के लिए कठोर तपस्या की थी और महाशिवरात्रि के दिन माता पार्वती की तपस्या सफल हुई थी। उनका विवाह भगवान शिव का साथ संपन्न हुआ था। महाशिवरात्रि का व्रत महिलाएं अखंड सौभाग्य की प्राप्ति के लिए रखती हैं। महाशिवरात्रि के दिन सूर्योदय से पूर्व उठें, भगवान शिव और माता पार्वती को प्रणाम करके पूजा का संकल्प लें। इसके बाद गंगा जल मिलाकर पानी से स्नान करें। इसके बाद कोई नया वस्त्र पहने और फिर सूर्यदेव को अर्घ्य दें। इसके बाद पूजा स्थल पर एक चौकी पर लाल वस्त्र बिछाएं और माता पार्वती और भगवान शिव की प्रतिमा स्थापित करें। फिर व्रत का संकल्प लेकर भगवान शिव को पंचामृत से स्नान कराएं और ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करें। भगवान शिव को सफेद चंदन से तिलक कर भस्म धतूरा, चंदन, पुष्प, धूप, दीप अर्पित करें। इसके बाद महाशिवरात्रि व्रत कथा का पाठ और शिव मंत्रों का जाप कर आरती करें। महाशिवरात्रि के दिन रात्रि के चारों पहर में शिव पूजन करना लाभकारी होता है। इसके बाद महाशिवरात्रि की व्रत कथा का पाठ जरूर करें। रात्रि के पहल पर मेन दूध, दूसरे प्रहर में दही, तीसरे प्रहर की और चौथे पैर में शहद से भोले बाबा का अभिषेक करें। एक बात का विशेष ध्यान रखें, दिन में फलाहार और रात्रि में उपवास रखें। शिवरात्रि की रात कभी भी सोना नहीं चाहिए। इस रात लोगों को रात्रि जागरण करना चाहिए, अगले दिन व्रत का पारण करना चाहिए।